भारतिय संस्कृती और परंपरा से ओध ग्रो देश हित के कारियों के लिए ततपत सामाजिक कारेकरता सोख, चंचल और हसी नदाकारा आशा पारेक्ष जी मेरा जन मंबई में हुआ है 2nd October 1942 में 7-8 साल की थी, विमल रॉय जी ने मुझे बुलाया और का तुम फिल्म में काम करोगी, मने एक दम से हा करती, मेरी पहली फिल्म बाप बेटी में मने काम किया बच्पन की छोटी थी जम, 10 सार की, तब हमार प्रोग्रम में डांस करती थी, लेड हो जाता तक अभी, तो सो जा दी थी, तो हम उटाते थे, बिसक्रिक किलाते थे, अभी डांस करती थी मेरी पहली फिल्म, एज़ा हिरान, दिल देके देखू थी इस फिल्म के बाद आशा पारेट जी ने कभी तीछे मुड़कर नहीं देखा, एक से बढ़कर एक बहतरीन भूमे दी घूंगर, तीसरी मंसिर, उपकार, आए दिन बहार के, कटी पतन, मैं तो से तेरे आंगन की ऐसी तकरीबन सो फिल्मों से यदा करा, अपनी पारी और मजबूत करती गई कडी पतिस्पर्धा का सामना करती हुई, आशा पारेख ने उस समय के सभी सुपर हिट अमिनेताओं के साथ काम किया और दर्शकों ने भी उनको हर एक के साथ सराहा आशा जी कितनी फिल्मे साथ काम किया है, आज खुशी तो होगी मझे तो किसलिए तुझ से में ख्यार करूँ कर तो एक बादन आग पाटी पाथांग गॉत तब फिल्म फिल्मों में मैंने काम किया है एक थी अखंड सभागेवती जिसमें मुझे स्टेट अर्वार्ड मिला था अस थे बेस्ट अक्ट्रिस शी वस और व्यूटिफल कथक डांसर और उनका एक बैले भी करती थी आशा पारिक एक परिपून दृत्यांगना है तक हो चाहे भरत ना या फिर वेस्टन फॉप म्यूजिक आशा पारिक में हर यूप में अपनी छाप छोड़ी आखार कुशर आशा पारिक सब नहीं यूज़ करना चाहिए क्योंकि वो असर हमारे बच्चों पर पढ़ता है इसलिए मैं काफी स्ट्रिट रही हूं और कुछ लोगों को ये बात मेरी बहुत अच्छी लगी और कुछ लोगों को ये बात बहुत बुरी लगी तकरीवर चार दशक तक बड़े परदे लेहरानी के बाद भी आशा पारिक जी ने अपनी रचनात्मक अभी रप्ती की गाड़ी को ठमने नहीं दिया डिरेक्शन का शौक तो बहुत थाई पहले से और सबसे पहले गुज़ाती सीरियल जोती बनाई मैंने जीवन में कई सारी जिम्मेदारिया निभाने के साथ साथ आशा जी सामाजिक कार्य से सदा जुड़ी रही जब महराश्चों गुज़ात में बाढ़ आई थी उस समय आशा पारिक जी ने बाढ़ पीजितों के सहायतार्थ काफी अंधदान दिया प्रतिभा की धनी आशा पारिक को धेरों अवर्ड मिले फिल्म सेर्थ, बृतिश रोमनी, विश्व गुर्जरी, कला रत्म और कई लाइफ टाइम अचीवमेंट अवर्ड पाने वाली आशा पारिक को पदमर्श्री अवर्ड से भी नवाज आ गया आपका एक मकसद होता है कि हमें ये हासिल करना है और उसके हासिल करने के लिए आपको तन से, मन से और सद्धा से उसे पाने की कोशिश करनी चाहिए और अगर आपने कुछ पाया है तो उसे बाटना भी बहुत ज़रूरी है आज पूरा देश आशा पारेक जी की उगलगधियों से अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है फिल्म जगत में इनके विशेश योगदान के लिए प्रतिष्टित दादा साहिब फाल के पुरसकार से इन्हें सम्मानित किया जा रहा है तरक जाओ टर्पे जो चरपे आजी अवाख जो मिला है शी वद्यूरी कोड़ स्वेल कॉर्ट और रस थैयो अशा जी आज थैयो अशा जी अबना नियुक्त अशा जी और राझ जाटाएंस अशा जी गोगष्